Hello everyone, Welcome to any video आज की इस वीडियो हम लोग सिखेंगे परिमेश संख्याएं, कौन सी बड़ी होती है, कौन सी छोटी यानि छोटी और बड़ी परिमेश संख्याएं निकालना सिखेंगे काफी बच्चे इस परेश्ट को नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनमें देखिए माइनेस लगा हुआ है इसलिए नहीं गर पाएंगे सुभाविक सी बात है प्रेशन क्या हो जाएगा सोड़ा कठीन बन जाएगा यहाँ पर सबसे पहले मैं सुरुगाती अवस्था से आपको सिखाऊंगा तो आपको एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा और मैं हर एक प्रकार का यहाँ पर कुश्चन लिया हूँ जिससे आप आराम से समझ सको जैसे देखिए अगर मैं यहाँ पर लिखूँ और आपसे पूछूँ यहाँ पर जैसे मैं पांच बटे कितना लिख देता हूँ चार लिख देता हूँ यहाँ पर मैं लिख दूँ आठ बटे कितना लिख देता हूँ चार लिख देता हूँ इन दोनों में मैं पूछो कौन बड़ी है तो आप आराम से बता सकते हो कुछ बच्चे नहीं बता पाएंगे उन्हें नहीं आता है तो ध्यान से समझेगा जैसे दिखे 5 बटे 4, 8 बटे 4 में कौन बड़ी है? यहाँ पर दिखे जब भिन का क्या हो हर बराबर होता है तो जिस भिन काँस बड़ा होता है, वह भिन क्या होती है? बड़ी होती है, यानि 8 वेटे 4 क्या हो जाएगी? बड़ी हो जाएगी, और 5 वेटे 4 क्या हो जाएगा? छोटा हो जाएगा, अब मा लीजिए, अगर मैं एक प्रशन ऐसा लिफ लेता हूँ, जैसे यहाँ पर मैं 3 बटे दो लिफ लेता हूं और यहां पर मैं 4 बटे कितना 3 लिफ देता हूं यहां पर देखें किसी भी भिन का हर क्या है बराबर नहीं है तो इसमें कैसे पता लगया जागा कौन सी भिन बढ़ी है कौन सी छोटी तो दो तरीका है या तो आप इनका क्राश मल्टिप्लिकेशन करके पता कर सकते हो दूसरा तरीका है या तो दो और तीन का यलसियम का पर यलसियम लेके आप आराम से पता कर सकते हो कौन सी भिन बढ़ी है कौन सी छोटी इसमें देखें जैसे तीन का गुला तीन में करोगे तीन तरीक कर नह हो जेगा और दो का गुला चार में करोगे द तरीका लएगा लेकिन उसमें थोड़ा बदलाव रहेंगे अब एक-एक करके मैं आपको सिखाता हूँ आप ध्यान से समझते हुए हर एक चीज को चलिएगा आपको समझ में जरूर आजाएगा जैसे यहां पर देखे माइनस आठ बटे कितना है बारा है और यह 30 बटे क्या ह माइनस 45 है अगर परिमेश संख्या जैसे यहां पर मैं लिख दू तीन बटे माइनस 5 अगर परिमेश संख्या जैसे लिखा हुआ है तीन बटे माइनस 5 तो इसका मतलब जानते होता है परिमेश संख्याओं का हर क्या होना चाहिए माइनस में नहीं होना चाहिए हम क्या करें यदि अंस पलस में होता है तो अंस को माइनस में लिख देंगे और हर जो माइनस में था अब उसको हम पलस में लिख देंगे यानि परमे संख्यागर इस तरह से लिखी है तीन बटे माइनस पांच तुसे हमें लिखना पड़ेगा माइनस तीन बटे पांच ऐसा क्या होता है जरा इस चीज को सिखिएगा नीचे से minus को दूर करने के लिए नीचे से जैसे 3 बटे minus 5 लिखा हुआ है नीचे से minus दूर करने के लिए हम क्या करते हैं minus 1 का गुड़ा इसके साथ भी करते हैं minus 1 का गुड़ा इसके साथ करेंगे तो 3 का गुड़ा माइनस 7 के साथ करेंगे तो माइनस 3 हो जएगा अब माइनस 5 गुड़े माइनस 1 होगा तो माइनस माइनस क्या हो जएगा प्लस हो जएगा इसलिए माइनस 3 बटे 5 आता है और इसी चीज को न समझा कर आपको मैं डारेक्ट समझा देता हूँ और आपके दिम और 30 बटे माइनस 45 में, तिसका मतलब यह माइनस 6 बटे 12 है, तिसे माइनस 6 बटे आप 12 ही लिखोगे, अब यह जो 30 बटे माइनस 45 था, अंस क्या है, प्लस में अंस को हम माइनस में लिख देंगे, और जो 45 है, उसे हम क्या प्लस में लिख देंगे, अब देखिए दोनों भी भी भीन्नों का अंस क्या है माइनस में हो अहर क्या है दोनों का क्या है पलस में अब यहाँ पर या तो आप cross multiplication का प्रियोग करके बता सकते हो कौन से भीन्न बड़ी है यह तो आप 12 और 45 का yalsyum लेके बता सकते हो अब दूसरा तरीका तीसरा एक और मैं बताता हूं जैसे यह भीन्ने अगर आपस में कट रहे हैं तो इनको काट के सरल कर सकते हो जैसे 2 से हम इसको काट सकते हैं और 4 से भी काट सकते हैं चार से काटेंगे चार दुना आठ यानि माइनस दो होजेगा और यह चार से काटेंगे चारतिया ही 12 होजेगा इसको अगर मैं काटू तो चार से अगर मैं काटू तो नहीं कटेगा पान से आराम से कट जेगा 5-6 कितना होज़ेगा 30 होज़ेगा यानि उपर-6 नीचे 5-9 कितना होज़ेगा 45 होज़ेगा इसे अब आप 3 से भी काट सकते हो जैसे 3 दूना 6 होज़ेगा और 3 त्रिक्का कितना होज़ेगा नहोज़ेगा अब यहाँ पर दिखे उपर क्या है minus 2 है इसमें भी उपर क्या है minus 2 है नीचे यहाँ पे 3 है यहाँ पे भी 3 है तो जरा ध्यान दिजेगा यह क्या है minus 2 है और नीचे क्या है 3 है यह भी उपर क्या है minus 2 है minus 2 लिखो नीचे क्या है 3 है ति यह भी minus 2 बेटे 3 है यह भी minus 2 बेटे 3 है यानि ये भिन्ने माइने साथ बेटे बारा और तीस बेटे माइनस 45 क्या है आपस में बराबर है ना कोई भिन्न बड़ी है ना ही कोई छोटी है अगर आप यलसीम का परियोग लोगे तो भी आप आराम से बता सकते हो चली यलसीम विधी से बता देते हैं जिससे और आसानी रहे या बोलो तो अगले परशने बता देंगे कोई अगला परशन लेकर चली अगला परशन कराते हैं अगले परस्ण में बता देंगे, चले, यहाँ पर देखें, अगला परस्ण है, माइनस 16 बटे 20, और 20 बटे माइनस 25 में बताना आएगे, कौन सी भिन बड़ी है, कौन सी छोटी है, यानि कौन सी परमिय संख्या बड़ी है, कौन सी छोटी, तो जरह इसमें हम, माइनस 16 बटे का LCM निकालोगे तो गलत हो जाएगा सवाल आपको इसको पहले सिस्टमाटिक धंग से लिखना पड़ेगा माइनस सोला बटे इससे आप क्या लिखोगे 20 लिखोगे और इसे 20 बटे जो माइनस 25 है इसे माइनस 20 बटे आप क्या लिखोगे 25 लिखोगे अब 20 और 25 का आप आराम से LCM ले सकते हो 20 और 25 का आप LCM निकाल लो इसे देखे अगर आप काटना चाहो 2 से काट सकते हो 2 धाम 20 हो जाएगा ये 25 उसी तरह से रहेगा इसे काटोगे 2 पंचे 10 हो जाएगा यहाँ पे 25 रहेगा अब आप 5 से काट सकते हो, 5 एक के 5, 5 पचे 25 हो जाएगा अब यहाँ पर 5 से काट होगे, कितना आएगा, 5 एक कम 5 आएगा तो आपका यलसियम कितना निकल करा चुका है, 2 गुड़े 2, यानि 2 दूना 4, 4 पंचे 20, 25 कितना आजाएगा, सवा जाएगा आपका यलसियम निकल करा चुका है, कितना 100, कितना है 100 है तो यहाँ से आप इस तरह से बटे काचन लगाना, यहाँ पर क्या लिख लेना, 100 लिख लेना 100 इस तरह से लिख लेना, अब 20 पंचे कितना होता है, सव होता है तो 5 का उड़ा 16 में करेंगे 16 पचे कितना हो जाएगा 80 हो जाएगा अब जरा यहां से देखो 25 दूना 50 पचीस चोके कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा तो इस 4 का उड़ा हम 20 में करते हैं 20 चोक कितना हो जाएगा 80 हो जाएगा मेरी बातें समझ में आगे होंगी आपको, इसी चीज़ को आप इस तरह से भी लिख सकते हो, माइनस 80 यह भी माइनस 80 है, अब इन पूरे का बटे, दोनों का LCM 100 है तो इस तरह से 100 लिख सकते हो, मेरी बातें आपको अच्छे समझ में आगे होंगी, तब आपको पता चल गया होगा, इन दोनों भिन्नों में, यानि इन दोनों पर्मिय संख्याओं में, कोई भी पर्मिय संख्याओं दूरे सरे से न बड़ी है न छोटी, क्यों? क्योंकि ये भी माइनस 80 है, ये भी माइनस 80 है, ये तो आप यलसियम विधी से लिख कर आराम से बता लिए, दूसरा विधी जरा ध्यान से समझेगा, दूसरा विधी का भी परियोग मैं आपको सिखाता हूँ, यह कितना था, यह आपका माइनिस 20 बटे कितना है, माइनिस 20 बटे कितना है, 25 है, यहाँ पर अगर संख्यां कटने लायक हैं, तीन हे काटवीट के सरल कल लिया करेए, जैसे 16 को मैं काटू, 4 चो के 20 हो जाएगा, 55 हो जाएगा, यह देखे, माइनिस 4 बटे 5 है, माइनिस 4 बटे 5 लिख लो, यह भी माइनिस 4 बटे 5 है, तो माइनस 4 बटे 5 लिख लो, इसमें देखे, कितना आराम से आप कितना जल्दी बता दिये, कि काउन सी परमेश संख्यां बड़ी है, काउन सी छोट यहां पर मैं अगला सवाल आपको समझाने का पर्यास करता हूँ, यहाँ पर मैं 2 बटे माइनस 3 लिखता हूँ यहाँ पर मैं लिखता हूँ 4 बटे कितना माइनस 5 लिखता हूँ आगे मैं लिखता हूँ माइनस 6 बटे कितना लिख लेता हूँ 3 लिख लेता हूँ अब आपको करना क्या है यह देखे किसी भी संख्या से नहीं कटेगा यह देखे आप इससे carpeat के सरल कर सकते हो यह भी नहीं काट सकते हो तो इससे आप काट सकते हो 3 1 के 3 हो जाएगा 3 2, 6 हो जाएगा यानि माइनस 2 बटे 1 इससे आप लिख सकते हो अब आपको किसका LCM लेना पड़ेगा, 3, 5, 1 का, तो 3, 5, 1, 1 को हटा दीजिएगा, अब आपको 3 और 5 का ही लेना पड़ेगा, तिसको आप इस तरह से लिखना 3 और 5, अब इसका LCM जरा निकालोगे, 3 से कटेगा 3, 1, 3, 5 इसी तरह से लिखा जाएगा, 5 से कटाओगे तो 5, 1, के 5, इसका LCM कितना निकल कराएगा, 3, 5, 15 आएगा, तो यहाँ पर दिखे, यह 2 बटे माइनस 3 है, इसे सिस्टेमेटिक ढंग से लिखोगे, तो उपर वाले को माइनस 2 लिख दोगे, नीचे को 3 लिख दोगे, उसी तरह से यहाँ पर है, 4 बटे माइनस 5 है, तो उपर वाले एक का LCM 15 निकल करा चुका है, तो आपको करना क्या है, इस तरह से नीचे 15 लिखते जाना है, इसके भी नीचे इस तरह से आप बटे रहा कर 15 लिख लेना, इसके नीचे भी आप 15 लिख लेना, अब यहाँ पर दिखे, तीन से डिवाइट करो 15 को, 3, 5, 15, 5 बार में कट रहा ह अब एक के 15 का उड़ा करोगे, एक से 15 को कटाओगे, 15 बार में कटेगा, तो 15 दुना कितना हो जाएगा, माइनस 30 हो जाएगा, अब आप बटाओ, माइनस 10 यहाँ पर दिखो, माइनस, जब हर क्या है, आपस में बराबर है, तो आप बताओ, माइनस 10 बटा है, कि माइनस 12 ब छोटा है अभी मैं चीज को समझाता हूं इसलिए मैं कहता हूं वीडियो को थोड़ा लाश्ट तक देखा करिएगा अभी मैं एक चीज आपको नोट किये होंगे जो थोड़े मस्त बच्चे होंगे कि अगर उपर माइनस का चिन हो नीचे पलस का चिन हो तो कोई फरक नहीं प सिखा होगा वो कहेगा सर हमको समझ में नहीं आ है इसलिए लाश्ट तक पढ़ा करो अब यहां पर तत्थ क्या है जब हर आपका बराबर है तो जिस भी अंधिन का अंस बड़ा होता है वह भिन बड़ी होती है तो इसमें देखे यह माइनस दस है यह माइनस बारा है यह कौन है जानते हो जो संख्या सबसे छोटी है देखने में उसके उपर माइनस का चिन लगाए अगर सभी के उपर माइनस का चिन है तो जो संख्या छोटी है जैसे 10 माइनस 10 यह है यह माइनस 10 बटे 15 वाला जो है यानि यह पहले नमबर पर है तो पहला नमबर क्या है दो इन तीनों में से सबसे क्या है बड़ी है अगर पूछा जाए सबसे छोटी कौन सी है तो यहाँ पर देखो आपका कितना है माइनस 30 यानी जो संख्या बड़ी है और उसके उपर माइनस कचल लगा है यह क्या है शबसे छोटी है यानी माइनस 6 बटे 3 पहले ये माइनस 6 बटे 3 नहीं था ना माइनस 6 बटे 3 क्या है छोटी है क्या है छोटी है और ये क्या है बड़ी है अगर इसी को कराम वाई जी रिखलना पड़ जाए तो इसी आप क्या लिख सकते हो 2 बटे माइनस 3 क्या है बड़ी है फिर इससे क्या है छोटी काउन सी है इससे छोटी आपका क्या है आपका चार बटे 5 है इसका छोटा काउन है चार बटे माइनस 5 है फिर इससे छोटा काउन है इससे छोटा माइनस 6 बटे 3 है माइनस 6 बटे 3 यानि माइनस 6 बटे 3 क्या है सबसे छोटी भिन है सबसे छोटी पर अब मैंने आपको बड़े ही अच्छे तरीके से हर एक चीज को समझा दिया आपको समय में भी आया होगा यहां पर दिके कुछ सवाल लिखे हुए इनको आपको मैं यच डगलू के लिए देता हूं इसे आप लोग घर पे करिएगा और लगाईएगा अच्छे तरीके से और एक सवाल दे देता हूं जैसे यहां पर मैं लिख देता हूं माइनस 3 बटे माइनस 8 लिख देता हूं दूसरा लिखता हूं माइनस 8 बटे माइनस 12 लिख देता हूं यहां पर एक और लिखता हूं 4 बटे क्या लिख देता हूं 4 बटे 4 बटे 9 लिख देता हूं आपको बतान यानि सवाल को अच्छे तरीक़ से लगाना आपका सवाल बिल्कुल जहीं आएगा ज़र Gabra bet